एक्सेंट की प्रॉब्लम होती है या फिर आपको इंग्लिश कम आती है कि फर्स्ट टाइम आप ये सारी चीज़ें फेस कर रहे हो, तो ये क्वेश्चन के आंसर आपने प्रॉपरली कर दिए तो बस आपके पासपोर्ट पर लग जाने हैं स्टाम्प और वेलकम टू यूनाइटेड किंगडम। तो मैंने उनसे बोला सही अगेन, फिर उसने बोला कि वेयर are you from, तो मैं समझ गया था कि ये क्या पूछ रहा है। मैंने आंसर किया, उसके बाद उसने दूसरा क्वेश्चन मेरे से किया ही नहीं। Hello everyone, how are you all. यार आज का वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। अगर आप स्पाउस वीज़ा या डिपेंडेंट वीज़ा पर uk आने वाले हैं और आपके दिमाग में टेंशन है कि इमिग्रेशन पर क्या होगा, कौन से आपसे क्वेश्चन किए जाएंगे, उनके क्या आंसर देने होंगे, तो ये वीडियो देख लो, आपकी टेंशन ही ख़त्म हो जाएगी। क्योंकि लास्ट टू वीक से मैं क्या कर रहा हूँ, जो भी मेरे को बंदे मिलते हैं जो स्पाउस वीज़ा पर आए हैं उनसे बात कर रहा हूँ और एक कॉमन क्वेश्चन मैंने रेडी कर लिए हैं। 80 टू 85% चांसेस हैं कि यही क्वेश्चन आपसे भी इमिग्रेशन पर पूछे जाएंगे, तो एक तरीके से आपको बहुत हेल्प मिल जाएगी। सो वीडियो को स्किप मत करना, पूरा देखना, आपको आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। So without any wasting more time करते हैं वीडियो स्टार्ट कि इमिग्रेशन पर होता क्या है। तो देखो यार, आपने इंडिया से फ्लाइट पकड़ ली, आप uk आ गए, तो दिमाग में ये रहता है कि यार एक्सेंट की प्रॉब्लम होती है या फिर आपको इंग्लिश कम आती है कि फर्स्ट टाइम आप ये सारी चीज़ें फेस कर रहे हो तो क्या होगा। बहुत सारे क्वेश्चन दिमाग में रहते हैं, नॉर्मल सी बात है, मेरे भी रहते थे जब मैं फर्स्ट टाइम आया था, मैं भी वीडियो देखता था बहुत सारे। तो ये वीडियो में सारे क्वेश्चन के आपको आंसर मिल जाएंगे जो आपको इमिग्रेशन पर होने वाले हैं और क्वेश्चन भी मिल जाएंगे। तो जब भी आप इमिग्रेशन ऑफिसर के सामने जाओ ना तो कॉन्फिडेंट रहना यार, मतलब कि अपने फेस पर या फिर अपनी बॉडी लैंग्वेज में ये मत शो होने देना कि आप you know आपको प्रॉब्लम हो रही है, आप डर रहे हो या फिर आप कोई इन्फॉर्मेशन हाइड कर रहे हो। पहली बात देखो, अगर आप जेन्युइन हो, आपके पास सारी इन्फॉर्मेशन है तो आपको कभी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। अगर थोड़ा बहुत आप you know डर भी रहे हो तो भी काम चल जाएगा, लेकिन मैं आपको यही एडवाइस दूंगा, सबसे बड़ी जो चीज़ होती है वो कॉन्फिडेंट रहना होता है। एक कहावत है ना कि पहले ही नज़र में समझ में आ जाता है कि सीन क्या चल रहा है, तो कॉन्फिडेंट रहना, सब कुछ ठीक होगा। तो बात करते हैं कि कौन कौन से क्वेश्चन आपसे किए जा सकते हैं। तो यार देखो, सबसे पहले जो वो क्वेश्चन स्टार्ट होते हैं ना, वो पर्सनल इन्फॉर्मेशन से स्टार्ट होते हैं। मेरे से क्या इमिग्रेशन पर क्वेश्चन किए थे, मेरा क्या एक्सपीरियंस था वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो देखो यार, इमिग्रेशन ऑफिसर स्टार्ट करता है पर्सनल इन्फॉर्मेशन के साथ, बाकी ये डिपेंड करता है उसके मूड पर और आपके पर्सनालिटी पर कि, कि वो किस टाइप के क्वेश्चन पूछेगा, मतलब कहाँ से स्टार्ट करेगा, मैरिज से स्टार्ट करेगा या पर्सनल इन्फॉर्मेशन से या फिर अदर क्वेश्चन। तो मैक्सिमम केस में वो करते हैं पर्सनल इन्फॉर्मेशन से स्टार्ट। पहला क्वेश्चन जो आपसे वो करेंगे वो यही करेंगे कि वेयर are you from, तो उसका आंसर आपको दे देना है कि आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से, बांग्लादेश से हैं, जहाँ से भी हैं, जिस कंट्री से भी हैं, वो आप बता दो। उसके बाद वो आपसे आपकी डेट ऑफ बर्थ पूछ सकते हैं, तो जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप बता दो। लेकिन एक बात याद रखना कि आपसे वो आपके स्पाउस की भी डेट ऑफ बर्थ पूछ सकते हैं, लाइक आपके स्पाउस की क्या डेट ऑफ बर्थ है, आपके स्पाउस का पासपोर्ट नंबर क्या है, आपके, आपका पासपोर्ट नंबर क्या है। इवन वो यहाँ, यहाँ तक पूछ लेते हैं कुछ केसेस में कि आपके जो पासपोर्ट की एक्सपायरी डेट है वो क्या है, या फिर आपके स्पाउस के पासपोर्ट की जो एक्सपायरी डेट है वो क्या है। तो ये थोड़ी चीज़ें आप याद कर लेना, कोई टफ नहीं है, लेकिन किसी किसी केसेस में वो पूछ लेते हैं कि आपका पासपोर्ट नंबर क्या है या फिर आपके स्पाउस का पासपोर्ट नंबर क्या है, एक्सपायरी डेट क्या है, इन ऑल। अब कुछ केसेस में क्या होता है कि जो मेन एप्लीकेंट uk में पहले आ जाता है और जो स्पाउस है जो डिपेंडेंट वीज़ा पर आने वाला है वो बाद में आता है, तो उस केसेस में आपसे ये भी क्वेश्चन कर सकते हैं कि आपके स्पाउस का कॉन्टैक्ट नंबर क्या है। कॉमन सेंस वाली बात है कि अगर आपका मेन एप्लीकेंट uk में पहले आ गया है तो उसके पास उसका मोबाइल नंबर तो होगा ही, तो वो देखते हैं कि ये चीज़ जेन्युइन है भी या नहीं है, तो वो आपसे आपके स्पाउस का जो uk में है उसका कॉन्टैक्ट नंबर पूछ सकते हैं और एड्रेस भी पूछ सकते हैं कि आपका स्पाउस जो uk में रहता है ना वो कहाँ पर रहता है, उसका एड्रेस बताओ या फिर पोस्ट कोड बताओ। इस टाइप के क्वेश्चन आपसे कर सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को पहले ही प्रिपेयर कर लेना और कोई कन्फ्यूज़न वाला सीन अगर आपको लग रहा है तो नोट डाउन कर लेना, ज़्यादा नहीं आठ दस क्वेश्चन है। ऐसा सीन है कि स्टार्टिंग के जो दो तीन क्वेश्चन रहते हैं ना उनके आंसर अगर आप प्रॉपर तरीके से दे पाए तो फिर आप आगे आपका क्वेश्चन होना ही नहीं है। लेकिन अगर आप अटक गए, एक में अटक गए, दो में अटक गए, चार में अटक गए, तो, तो फिर वो साइड से ले जाएंगे और फिर प्रॉपर तरीके से ही आपका इंटरव्यू हो जाना है। तो कहीं ना कहीं फिर आपको प्रॉब्लम हो जाएगी। तो ये अच्छे से प्रिपेयर कर लेना, ये आठ दस क्वेश्चन आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। तो पर्सनल डिटेल आपकी जो भी है, लाइक डेट ऑफ बर्थ है, पासपोर्ट नंबर है, आपके पासपोर्ट नंबर की एक्सपायरी डेट है, आपका कॉन्टैक्ट नंबर है, ये सारी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो आप याद कर लेना। अगर आपको याद नहीं है तो वैसे तो नॉर्मल सी बात है, सबको याद रहता है। तो अगर आपको एक्सेंट की प्रॉब्लम हो रही है, आपको प्रॉपर एक बार में समझ में नहीं आ रहा है कि ऑफिसर क्या बोल रहा है, तो डरने वाली बात नहीं है, आप उनको डायरेक्टली बोल देना I have some accent problem, तो वो समझ जाएंगे, क्योंकि ऑब्वियसली बात है यार कि इंग्लिश हमारी मदर लैंग्वेज नहीं है, तो ये बात वो भी समझते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको एक बार में समझ नहीं आ रहा तो डिपोर्ट ही कर दो। बस आपकी एंट्री जेन्युइन तरीके से होनी चाहिए, बाकी तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। जो इमिग्रेशन ऑफिसर है वो नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे आपकी मैरिज से रिलेटेड कर सकता है। For example, when did you get married, what is your marriage date, या फिर where did get you married, इस टाइप के आपसे क्वेश्चन कर सकता है। लाइक आपकी मैरिज कहाँ पर हुई, आपकी मैरिज डेट क्या है, आपकी मैरिज को कितना टाइम हो गया, ये सारे क्वेश्चन मैरिज से रिलेटेड कर सकता है। तो जब भी आपकी शादी हुई हो, जो भी आपकी you know marriage date हो वो आप बता दो, शादी कहाँ पर हुई, लाइक पंजाब में हुई, हरियाणा में हुई, दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोल कोलकाता, जिस भी सिटी में आपकी शादी हुई हो वो आप बता दो। तो बाद आपसे अकोमोडेशन के प्रूफ भी मांगा जा सकता है। तो अकोमोडेशन आपने बुक की है, एयरबीएनबी किया है, एम्बर के थ्रू किया है, होटल किया है या प्राइवेट अकोमोडेशन बुक की है, तो बुकिंग कन्फर्मेशन होगी ना, उसके प्रिंट आउट आप साथ में कैरी करना कि आप हैंड टू हैंड उसको दिखा पाओ। उस मैरिज सर्टिफिकेट हुआ, आपका अकोमोडेशन का प्रूफ हुआ, आपके जो भी अकेडमिक जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो, ये सारे आप साथ में कैरी करना कि अगर इनकेस इमिग्रेशन ऑफिसर आपसे वो बोलता है कि आप डॉक्यूमेंट्स दिखाइए तो हैंड टू हैंड आप उसको दिखा पाओ, क्योंकि अगर आप साथ में कैरी नहीं करोगे तो कहीं ना कहीं शक के घेरे में आ जाते हो कि यार कुछ तो गड़बड़ है। तो मेरी यही एडवाइस है, जो भी ये डॉक्यूमेंट्स है ना आपके लाइक अकेडमिक हुए या फिर मैरिज सर्टिफिकेट हुआ या फिर आपका अकोमोडेशन का प्रूफ हुआ, ये साथ में कैरी करना, प्रिंट आउट साथ में लेकर आना इंडिया से ही। बेसिकली मैंने जितना भी देखा है वो दो चीज़ों से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन करते हैं करते हैं। एक तो आपकी पर्सनल डिटेल मांगते हैं वो, या फिर आपकी मैरिज से रिलेटेड क्वेश्चन करते हैं, या फिर वो आपसे ये भी क्वेश्चन कर सकते हैं do you have any kid, तो अगर आपके किड्स हैं तो आप बता दो, नहीं है तो कोई बात नहीं। तो मैरिज से रिलेटेड लाइक आपकी मैरिज कब हुई, कहाँ हुई, मैरिज डेट बता दो आप, ये इस टाइप के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे और आपसे पर्सनल डिटेल पूछी जाएगी like what is your name, where are you from, या what is your date of birth, what is your passport number, what is your passport expiry date, इस टाइप के क्वेश्चन आपसे किए जाएंगे पर्सनल डिटेल में। पर्सनल डिटेल में ये क्वेश्चन हो गए और मैरिज डिटेल में आपसे ये क्वेश्चन किए जाएंगे कि when did get you married, what is your marriage date, where did you get married, इस टाइप के क्वेश्चन किए जाएंगे। तो एक कॉमन सेंस वाली बात है, जो आपकी इन्फॉर्मेशन है, पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, वही ऑफिसर को क्लियर करना है, that's it. Rocket science नहीं है कि खतरनाक ही क्वेश्चन किए जाएंगे। और आपसे वो यूनिवर्सिटी से रिलेटेड भी क्वेश्चन कर सकते हैं कि आपकी जो स्पाउस है उसकी यूनिवर्सिटी का क्या नाम है, या फिर वो यहाँ पर कौन सा कोर्स करने आए हैं, लाइक मास्टर्स करने आए हैं, बैचलर करने आए हैं, या फिर you know PhD करने आए हैं। तो जो भी कोर्स है उसके बारे में थोड़ा सा आप पढ़ लेना, क्योंकि नॉर्मल सी बात है स्पाउस क्या स्टडी करने आया है ये पता होना चाहिए। अगर नहीं है तो फिर कहीं ना कहीं गड़बड़ वाला मामला हो सकता है, क्योंकि नॉर्मल सी बात है, कॉमन सेंस लगाओ यार, अगर आपकी वाइफ या आपका हस्बैंड यहाँ पर स्टडी करने आया है तो आपको पता ही होगा ना कि कौन सी यूनिवर्सिटी और कौन सा कोर्स है। अगर यही नहीं बता पाओगे तो, तो फिर प्रॉब्लम आपको हो जाएगी। तो ये सारे जो क्वेश्चन हैं यही कॉमन क्वेश्चन है, यही पूछे जाते हैं। तो इमिग्रेशन ऑफिसर 80 टू 85% चांसेस हैं कि आपसे यही डिटेल मांगेगा, आपसे आपकी मैरिज से रिलेटेड और आपकी पर्सनल इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड, यूनिवर्सिटी से रिलेटेड और अकोमोडेशन से रिलेटेड। अगर ये क्वेश्चन के आंसर आपने प्रॉपरली कर दिए तो बस आपके पासपोर्ट पर लग जाने हैं स्टाम्प और वेलकम टू यूनाइटेड किंगडम। तो डरने वाली बात कोई नहीं है। और हाँ, मेरे से जो क्वेश्चन किया गया था वो एक ही क्वेश्चन किया गया था, टू बी ऑनेस्ट। उन्होंने मेरे से बोला था वेयर आर यू फ्रॉम, और सच बता रहा हूँ मेरे को वो समझ नहीं आया था कि क्या बोल रहा है, क्योंकि you know accent बड़ा ही इनका खतरनाक रहता है यार, स्टार्टिंग में समझ में नहीं आता, थोड़ा सा टाइम लगता है समझने में। तो मैंने उनसे बोला से अगेन, फिर उसने बोला कि वेयर आर यू फ्रॉम, तो मैं समझ गया था कि ये क्या पूछ रहा है। मैंने आंसर किया, उसके बाद उसने दूसरा क्वेश्चन मेरे से किया ही नहीं। बड़ा ही कूल बंदा था, चिंगम चबा रहा था, उसने बस मेरे को देखा और पूछा वेयर आर यू फ्रॉम और स्टाम्प लगा दिया और काम ख़त्म। तो मेरे साथ तो अच्छा सीन हुआ था, मेरा दिन अच्छा था।
और मैंने बस ये शो नहीं होने दिया कि मैं डर रहा हूँ या फिर कहीं ना कहीं चीज़ों को फेस करने में मेरे को प्रॉब्लम हो रही है, क्योंकि मैंने इनफ वीडियो देख रखे थे और सारी चीज़ें जेन्युइन थी यार। मेरी शादी को पाँच साल हो गए थे उस टाइम, चार साल हो गए थे, अभी ये अप्रैल में छः साल होने वाले हैं। तो कोई ऐसा फेक था ही नहीं कि मैंने फेक डिग्री लगाई हो या फिर फेक मैरिज हो, सब जेन्युइन था तो सब ठीक होता गया और आपके साथ भी सब ठीक होता ही चला जाएगा अगर सब जेन्युइन है तो। तो ये था गाइस आज का वीडियो, ये सारे क्वेश्चन हैं, अगर आपको नोट करना है तो नोट करके भी रख सकते हो। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द, तब तक अपने और अपनों का ख्याल रखिएगा। Bye bye.